हेलो दोस्तों, नमस्कार, वेलकम, स्वागत है आप सभी का हमारे BIOLOGY की सीरीज में। आज हम बात करने वाले हैं ब्लड टॉपिक्स के बारे में, जिससे 30 बहुत ही महत्वपूर्ण सवालों के बारे में चर्चा करेंगे जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, specially group D. Group D में SCIENCE का वेटेज ज़्यादा रहता है, तो प्रयास करेंगे कि आपके लिए हमारा ये टॉपिक जो है वो बेनिफिशियल हो। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं बिना समय खराब किए पहले सवाल से। देखिए, पहला सवाल हमारे पास आ गया है। सामान्य तौर पर प्रकुंचन तथा प्रसारण दाब होता है। अब आपके समझ में नहीं आ रहा होगा कि ये प्रकुंचन प्रसारण क्या है, कोई बात नहीं, आपको पता है हमारे ब्लड में पंपिंग होती है, ठीक है, सिस्टोल डायस्टोल आप कहते हैं, बिल्कुल, तो वही कहानी है, उसी को हमारे यहाँ पर कहा जा रहा है। तो ये होता है आपके पास 120 मिलीलीटर 80, याद रखिए। अब एक बात यहाँ पर और जान लेनी है आपको, क्या ये किसकी रेंज है, ठीक है, तो हमारे ब्लड प्रेशर की रेंज हमारे पास दो आ गई, ठीक है, एक 120, एक 80। याद रखिएगा दो अवस्थाएं भी होती हैं, एक होती है हाइपरटेंशन और एक होती है हाइपोटेंशन, ठीक है, हाइपर और हाइपो। सामान्य भाषा में हम लोग कहते हैं बीपी हाई हो गया और बीपी लो हो गया। तो देखिए हाई और लो की जो रेंज होती है वो क्या होती है, हाई की जो रेंज होती है वो होती है 90 और 140, जबकि लो की जो रेंज होती है वो होती है 60 टू 100, ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है। चलिए, रक्त में हीमोग्लोबिन एक सम्मिश्र प्रोटीन है जिसमें भरपूर मात्रा में क्या पाया जाता है, तो आपको पता है हीमोग्लोबिन हमारा वर्णक होता है और इसमें पाया जाता है आयरन, लोहा। लोहा का एटॉमिक नंबर होता है 26, इसे ध्यान रखिएगा। रक्तधारा में ऑक्सीजन ले जाने वाला प्रोटीन कौन सा होता है, तो हीमोग्लोबिन प्रोटीन आपको पता होगा। आप सभी को कमेंट बॉक्स में जवाब जरूर देना है कि ब्लड में हीमोग्लोबिन के अलावा और कौन सा प्रोटीन पाया जाता है, या हीमोग्लोबिन में ही अगर कोई प्रोटीन है तो उसका भी नाम आप बता सकते हैं। हीमोग्लोबिन की अधिकतम बंधुता किसके साथ होती है, तो ये होती है कार्बन मोनोऑक्साइड के लिए, इसे याद रखिएगा, ठीक है। सार्वत्रिक रक्तदाता वे लोग होते हैं जिनका रुधिर वर्ग क्या होता है, तो ओ ब्लड ग्रुप वाले लोग सर्वदाता कहलाते हैं। क्यों कहलाते हैं? क्योंकि ओ में हमारे दोनों एंटीबॉडीज पाई जाती हैं, एक भी एंटीजन नहीं पाए जाते, इसीलिए ये लोग सबको देते हैं। अब बात की जाएगी अगर ओ में भी बात की जाए तो ओ निगेटिव वाले सबको दे सकते हैं, ओ पॉजिटिव वाले सभी पॉजिटिव को देंगे। यदि माता पिता में एक का रुधिर वर्ग ए बी और दूसरे का ओ हो तो उनके बच्चे का संभावित रुधिर वर्ग क्या होगा, तो उनके बच्चे का संभावित रुधिर होगा ए और बी, या तो ए होगा या तो बी होगा। अब कैसे आता है ये, तो याद रखिए ए बी और इसका है ओ, तो याद रखिएगा हम ओ के साथ में ओ डैश ले लेते हैं। अब इनका जब हम क्रॉस लिंक कराएंगे तो आपको पता है हमारे पास चार पेयर बनेंगे, A O, A O dash, B O, B O dash. तो आप देख सकते हैं कि बनने वाले ब्लड ग्रुप की जो कहानी है वो या तो ए और या तो बी है। सर्वग्राही कौन सा रुधिर वर्ग होता है? तो ए बी। क्यों? ओ का जस्ट अपोजिट। रक्त के ए बी वर्ग वाले व्यक्ति ऐसे व्यक्ति को रक्तदान कर सकते हैं जिसके रक्त का वर्ग क्या हो, यानी कि ए बी वाले किसको डोनेट करेंगे तो सिर्फ ए बी वाले को दे सकते हैं और किसी को नहीं दे सकते। मानव का सामान्य रक्तदाब कितना होता है? तो 80 से 120 आप पीछे पढ़ चुके हो। एक किशोर मनुष्य का रक्तदाब कितना होता है? सेम रेंज है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। रक्तदाब का नियंत्रण कौन करता है? तो एड्रिनल ग्लैंड आपके पास पाई जाती है, अधिवृक्क। अब ये कहाँ होती है? तो ये पाई जाती है किडनी में। ये आपकी किडनी है, याद रखिए, किडनी के यहाँ पर ऊपरी सतह पे एड्रिनल ग्लैंड दिखती है। यहाँ से एक हार्मोन सेक्रेट होता है जिसका नाम होता है एड्रीनल हार्मोन, हिंदी में इसे लड़ो उड़ो हार्मोन कहते हैं, फ्लाइट एंड फ्लो। ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए, हाइपरटेंशन शब्द किसके लिए प्रयोग किया जाता है? तो हाइपरटेंशन रक्तचाप बढ़ने के लिए प्रयोग किया जाता है, बीपी हाई। वयस्क पुरुष में आरबीसी की संख्या कितनी होती है? तो आरबीसी की संख्या लगभग 5 मिलियन होती है। इनके जीवन काल की बात करें तो आप सभी को पता है लगभग 120 दिन। इनकी कब्रगाह की बात करें तो आपको पता है स्प्लीन को इसकी कब्रगाह कहा जाता है। फॉर्मेशन की बात करें तो फॉर्मेशन बोन मैरो के अंदर हो सकता है, इसे ध्यान रखिएगा। ठीक है, चलिए, रक्त में प्रतिस्कंदन पदार्थ कौन सा है? तो हिपेरिन रक्त में प्रतिस्कंदन पदार्थ होता है, इसे एंटी कोआगुलेटिंग एजेंट भी कहा जाता है। ठीक है, एंटी कोआगुलेटिंग एजेंट यानी कि जमने नहीं देता है ब्लड को। ये बनता कहां पर है? तो ये बनता है लीवर में, इसे याद रखिएगा। ठीक है, लीवर में इसका फॉर्मेशन होता है। अगर यहीं पर बात करें इसका रिवर्स कौन होता है, तो प्रोथ्रोम्बिन इसका रिवर्स होता है, प्रोथ्रोम्बिन, और वो ब्लड को स्कंदित करने के काम में आता है, यानी कि वो जमा देता है। ठीक है, मानव रुधिर में कोलेस्ट्रॉल का सामान्य स्तर क्या है? तो कोलेस्ट्रॉल का सामान्य स्तर होता है 108 से 200 mg। याद रखिएगा, कोलेस्ट्रॉल हमारे लिए नुकसानदायक हो सकते हैं, इनसे एक इफेक्ट होता है और अफेक्टेड होता है हार्ट हमारा। ठीक है, क्यों? क्योंकि अगर ये कोलेस्ट्रॉल, अगर गुड कोलेस्ट्रॉल है तब तो ठीक है, डाइजेस्ट हो सकते हैं, लेकिन अगर बैड कोलेस्ट्रॉल है तो ये हमारे ब्लड वेन्स को क्या करते हैं, जाम कर देते हैं, यानी कि बंद, ब्लॉक कर देते हैं, जिसकी वजह से पंपिंग नहीं कर पाता है हार्ट और वो शॉर्ट हो जाता है। चलिए ध्यान रखिएगा, रक्तचाप दाब किसमें उच्च होता है? तो धमनियों में ये ज्यादा होता है। धमनी यानी कि बेटा आर्टरी, आर्टरी में कैसा ब्लड फ्लो करता है? प्योर ब्लड फ्लो करता है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्लो करता है, एक्सेप्ट पल्मोनरी आर्टरी। ठीक है, पल्मोनरी धमनी को छोड़कर पल्मोनरी में इम्प्योर फ्लो करेगा, इसे याद रखिएगा। रक्तदाब का नियंत्रण कौन करता है? तो अभी हम बात करके आ चुके हैं, एड्रिनल ग्लैंड इसका नियंत्रण करेगी। कौन सी स्थिति विलंबित रक्त स्कंदन की एक शर्त है? यानी कि आपके ब्लड में एक डिसीज होती है जिसका नाम है बेटा हीमोफीलिया, ठीक है। ब्लड नहीं जमता, आप जानते हैं, प्रॉब्लम होने लगती है, तो हीमोफीलिया आपकी डिसीज है। आपको बताना है कमेंट बॉक्स में क्या ये जेनेटिक डिसीज होती है, अनुवांशिक बीमारी होती है। किसकी सहायता से रक्त द्वारा ऑक्सीजन ले जाया जाता है? तो लोहित कोशिकाएं, आरबीसी कह सकते हो आप, इनके द्वारा ऑक्सीजन ले जाया जाता है और आयरन के साथ वो जुड़कर आयरन का ऑक्साइड बना लेता है। सबसे छोटी रुधिर वाहिका का नाम क्या है? तो कुछ नहीं, कोशिका कह सकते हैं, क्योंकि कोशिकाओं की सबसे छोटी इकाई की बात करें तो कोशिका ही होती है, और हमारी कोई भी चीज होगी वो कोशिका से बनी होगी, ठीक है, तो परेशान ना होइए। विटामिन बी सिक्स की कमी से पुरुष में कौन सा रोग हो जाता है? तो अरक्तता नामक डिसीज हो जाती है बी सिक्स की कमी से। पुरानी और नष्ट प्रायः लाल रक्त कणिकाएं कहाँ नष्ट होती हैं? तो ये प्लीहा, स्प्लीन या फिर तिल्ली, यहाँ पर इन्हें नष्ट होना है, इसीलिए इसको कब्रगाह भी कहते हैं। सबसे बड़ा श्वेत रुधिराणु कौन सा है? तो मोनोसाइट सबसे बड़ा श्वेत रुधिराणु होता है। श्वेत रुधिराणु यानी कि डब्ल्यू बी सी, याद रखिएगा, एक केंद्रीकरण, ठीक है। चल याद रखिएगा, डब्ल्यू बी सी को हमारे शरीर का सोल्जर भी कहते हैं, प्रहरी भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि ये लोग प्रतिरक्षा का आवरण बनाए रखते हैं। शरीर में श्वेत रुधिराणुओं का मुख्य कार्य क्या है? आपके पास आ गया, शरीर की रोगों से रक्षा करना, ठीक है। चलिए, डब्ल्यू बी सी को एक अन्य नाम से भी हम जानते हैं, ल्यूकोसाइट्स, ठीक है, ल्यूकोसाइट्स, क्योंकि इससे एक डिसीज होती है, इसके बढ़ जाने से ल्यूकेमिया, ब्लड कैंसर जैसी बीमारियां। रोग प्रतिकारकों को उत्पन्न करने वाला सेल कौन सा है? तो लिम्फोसाइट हम लोग बात कर चुके हैं। आप ल्यूकोसाइट कहें या लिम्फोसाइट कहें, दोनों ही डब्ल्यूबीसी के लिए उपयोग होता है, परेशान नहीं होना है। एड्स के विषाणु किससे नष्ट कर देते हैं? तो एड्स के विषाणु लिम्फोसाइट को नष्ट कर देते हैं, इसीलिए धीरे धीरे हमारे शरीर जो है वो अपनी प्रतिरक्षा इम्यूनिटी सिस्टम को कमजोर कर देती है और हम बीमार और डेड भी हो जाते हैं। एड्स की खोज की बात करें अगर हम, तो देखिए एड्स की खोज नहीं, लेकिन वायरस की खोज इवानोविस्की के द्वारा की गई थी, इसे ध्यान रखिएगा। एड्स के लिए एक टेस्ट किया जाता है जिसका नाम होता है ELISA test. ELISA test HIV के अंतर्गत आने वाली बीमारी है, एड्स हमारी वायरस से होती है। एक दिसंबर को आप एड्स डे मनाते हैं, पता होगा आपको। प्राकृतिक कोलाइड कौन सा है? तो हमारा रक्त प्राकृतिक कोलाइड और संयोजी ऊतक होता है, कनेक्टिव टिश्यू होता है। मानव रुधिर में कोलेस्ट्रॉल का सामान्य स्तर क्या है? तो 180 से 200। वयस्कों में खाली पेट रुधिर ग्लूकोज का स्तर क्या होता है? तो ये होता है 60, 60 से 80 भी कहीं कहीं लिखा मिलेगा, रेंज याद रखिएगा।
मानव रुधिर की सामान्य मात्रा क्या होती है? तो पाँच से साढ़े पाँच लीटर इसकी सामान्य मात्रा होती है। पीएच कितनी होगी मानव रुधिर की? तो पीएच होती है सेवन पॉइंट फोर, याद रखिएगा। ठीक है, उम्मीद करते हैं दोस्तों हमारा वीडियो, हमारी सीरीज आपको पसंद आ रही होगी। जिन लोगों ने पहले की वीडियोस नहीं देखे हैं उन्हें जरूर देख लीजिए। प्रयास करते हैं कि आपके सामने कुछ नए सवाल आए, क्योंकि पुराने सवाल जो हैं वो आप सभी को पता है। ठीक है, उम्मीद करते हैं आपको एग्जाम में से कोई ना कोई लाभ मिलेगा। हम आगे भी आपको ऐसे ही वीडियो प्रोवाइड करते रहेंगे, तो हमारे चैनल के साथ बने रहें, बेल आइकन को दबा लें और सब्सक्राइब कर लें। नमस्कार, धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।